स्वागत है आप सभी लोगों का आज मैं लड़कियों के लिए खास थोर से नेवी में भरती को लेके सबसे बड़ी जनकारी लेकर आए हूँ और साती साथ आज मैं बताने वाला हूं कि लड़कियों को नेवी में कैसे भरती लिया जाता है और girls navy selection process यानि लड़कियों को navy में भरती होने के लिए जो selection process होता है वो क्या होता है यानि किन किन चरणों से गुजरने के बाद लड़कियां navy में भरती होती है साथ मैं बताऊँगा कि क्या navy में इर्थ पास, 10th पास, 12th पास, graduation पास, diploma पास, b.tech पास किस-किस qualification में navy में भरती आती है लड़कियों के लिए और खास तोल से physical, medical, written, exam, interview पूरी जनकारी हम हिंदी में देंगे और साथी-साथ ये भात आएंगे कि ये भरती कब-कब आती है और लड़किया इस form को कैसे online करती है सारी जनकारी देंगे आपको क्या पढ़ना रहता है और इसे कैसे exam को निकालना रहता है ताकि आप navy में entry हो जाए यानि navy में आपको job मिल जाए और आप अपने सुनहरे सपनों को पूरा करें और अपने पैरों पे खड़े हों और अपने माता पिता का नाम रोसन करें तो चलिए अब आगे बढ़के सारी जनकारी आपको देने वाला हूँ और सबसे पहले ये बता दूँ अगर आप भी ये वीडियो देख रही है तो वीडियो के नीचे subscribe का लाल बटम दिया होगा उसको फटाक से दबा दीजिए बगल में बैल आइकोन बनेगा उसको भी दबा दीजिएगा ताकि जब जब नेवी की भरती आती रहे तब तक हम आपको अपडेट करते रहें और ये वाली अपडेट आपको देने जा रहे हैं वीडियो के नीचे देखिए subscribe का लाल बटम होगा लिखा होगा join इंडियन आर्मी फटाक से उसको दबा दीजिए और बागल में बैल आइकोन प्रेस कर दीजिए ताकि आल डिफेंस की आपको information notification मिलती रहे चाहे वो आर्मी की हो, नेवी की हो, पुलिस की हो, BSF की हो, CRPF की हो सारी जनकारी हम आपको देते रहते हैं तो चलिए step बे step करके सारी बाते आपको बताएंगे सबसे पहले बता दे कि नेवी में है जो 8th pass लड़कियों के लिए भरती नहीं आती है तीक है, 8th pass लड़कियों के लिए भरती नहीं आती है देखें, नेवी में 100% भरती आती है, seat आती है उसमें से 50% लड़कों की seat होती है, 25% मातर लड़कियों की seat होती है हर जगे मतलब लड़कियों को इनमें कम seat है हाला कि लड़कियों के साथ नाइंसाफी होती है उन्हें बे बराबरी का हक मिलना चाहिए लेकिन अभी वैसा कुछ महौल नहीं है भरतियों को लेके भरतियों में ठीक है लड़कियों की सीट होती है, पचातर परसंट लड़कों की सीट होती है, चलिए बात बगर लेते हैं, आगर आप 10th पास है, तो ही नेवी की भरती देख सकती हैं, या देख सकते हैं, 10th, 12th या ग्रेजुएशन, सारी नेवी में अकसर भरती हैं, आफिसर रैंक पे आती हैं, तो बने रहेंगे, तो आपको बहुत ही मज़ा आने वाला है, सबसे पहले फिर से मैं एक बार बताऊंगा कि वीडियो की नीचे, सब्सक्राइब का लाल बटम होगा, फटाक से उसको दबालो, अब तक नहीं दबाया हो, तो बगल में बैल ऐकोन दबालो, आर्मी का, नेव तो आपने डिफेंस ऐकडमी, आगर आपने इसे किया है, उसके बाद होता है, जदि आपने न्सिस, चौता होता है अगर इन चारों में से एक भी एंट्रि में आतीज के अंतरगत आप आते हैं, तो नेवी में साल में एक बार आपके लिए फ إलिए फोर्म भरने का मौका मि यानि 10th प्लस 2 आप होने चाहिए 12वी पास होने चाहिए साथ में आप बीटे की हैं तो आपके लिए डिरेक्ट नेवी में भरतिया दिये आगे मैं 10 पास भी बताऊंगा 12 पास भी बताऊंगा तो उसके लिए घपडाना बिलकूं मलत ग्रेजुएशन पास भी बताऊंगा तो वीडियो को अंत तक देखोगी तो तुम्हें सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे मैंने सुरु में ही आपको बता दिया होगा ठीक है चलिए अब बात कर लेते हैं डिरेक्ट एंट्री यह आप एक देख सकते हैं फोर ग्रेजुएशन लेवल अगर आपने ग्रेजुएशन यानि बीए बीसी भी कॉम किया है तो उसके लिए स्पोर्ट ठीक है मिजिसियन या ला इन तीनों में से कोई भी आपने कोर्स किया है तो डिरेक्ट आपको नेवी में भरती होने का एंट्री आता है साल में एक बार यह आता है ठीक है म पाईल्र जो होता है . MR में लड़की लड़कियों के लिए दोनों सीट आती है लड़के लड़की दोनों होते हैं और इनके लिए पढ़ाई कितनी लगती है वह आगे चलिये देख लेते हैं सारी बाते बता देंगे और कोशन पेपर कैसा आता है सब बता देंगे सबसे पहले यह बता दू नेवी में भरती होने का दो ही रास्ता होता है अगर आप graduation level है तो आप लोग जब form भरते हैं तो आपको interview देना रहता है, return exam देना रहता है उसके बाद ही आपको selection लिया जाता है merit list जो cut-off बनती है उस पे लिया जाता है ठीक है, उसके अंतर का कुछ चरणों से आपको गुजरना पड़ता है tier 1, tier 2 जैसे exam से आपको गुजरना पड़ता है हाला कि जब आप navy का form भरते हैं तो notification release होती है तो उसमें सारी जनकारी लिखी रहती है आपको form भरतेने के बाद भी पता चल जाता है अगर नहीं पता चलता है तो हम guide करते रहते हैं जो जनकारी देते हैं देखें यहां पर देख सकते हैं अगर आप navy defense academy यहां से हैं तो यहां से देख सकते हैं मैं दिखा देता हूँ यहां पर देख सकते हैं जो vacancy आती है name of exam nda और na exam on nda na 2 इसमें दो exam होते हैं December January notification इस time आती है ठीक है return test conduct करा जाता अपरेल में और SSB conduct by navy अगस्त सेत्मबर में फिर joining by academy आपको join करा जाते है January के next year में इसी का यह second वाला भी आप देख सकते हैं same उसी परकार है combined defense service CDS CDS किस परकार से entries लेता है अपने ठीक है इसमें कैसे आप entry ले सकते हैं तो यहाँ पर CDS का exam होता है ठीक है notification आती है November में return test होता February March में SSB conduct by navy मतलब यहाँ पर September से October में और joining आपको academy में ले लिया जाता है January ठीक है next year में इन्हें clear करने का यह है यह सारा कुछ आप तभी कर सकते हैं जब आप 12th pass है तो आप 12th pass है graduation किये हैं उसके बाद ही आप कर सकते हैं ठीक है यह उनके लिए थी अब आगे चलिए बता देते हैं और vacancy के बारे में इसमें direct entries parameter का में अंडर graduated 10 प्लस 2 बीटेक वालों के लिए मैंने बता दिया बीटेक वालों के लिए इसमें बहुत ही अच्छी vacancy आती रहती है navy के अंतरगत ठीक है तो बीटेक वाले ध्यान से notification पढ़ लेंगे इसका screenshot भी आप लोग ले सकते हैं या official notification join indian navy.nic.com पे जाके देख सकते हैं जो direct navy की official site है direct entries में यहाँ पे देख सकते हैं लेवल में ठीक है इसमें SSB वगारा के लिए होता है graduation pass लोगी इसे apply कर सकते हैं या diploma graduate वाले ठीक है अगर आप नहीं है तो इसे छोड़ देंगे और उपर NCC वाले apply कर सकते हैं NCC वालों के लिए भी navy में अलग से भरती आती है अगर आपने graduation किया है और NCC किया है तो उसके लिए भी navy में अलग से भरती आती है साल में एक बार आती है चलिए अब आगे बात कर लेते हैं introduction बता देते हैं selection process बता देते है INAT और entrance exam center ठीक है और INAT का syllabus syllabus आपको बता दूँ sports certificate है उसके पास तो navy की तो बढ़ती देख सकती है लेकिन उसे पढ़ना क्या पढ़ता है 100 questions रहते हैं ठीक है जिसमें से इंग्लिस navy में English confirm होता है navy का मतलब English confirm है English तो आएगा ही आएगा उसके बाद reasoning, math, numerical, journal knowledge journal science, mathematics और attitude ठीक है यहां पर मतलब logic वाले लगाने वाले सवाल यह सब इसका syllabus होता है यहां पर syllabus का screenshot आप ले सकते हो ठीक है और short listing बाएजब SSB होता है तो वो आपको ऐसे chart आता है चार्ट निकलता है उसमें आपका serial number और नाम रहता है ठीक है निकालने के बाद फिर आगे का आपका interview वाला जो process होता है उसे कराया जाता है ठीक है चलिए आगे बता देते है merit list and appointment later merit list कितने पे बनती है 50% से उपर पे ही बनती है अला कि अक्सर ठीक है और जो announcement appointment later होता है वो आपको कैसे मिलता है क्या मिलता है सारी इसमें process में बताया गया और लिखा भी गया ठीक है examination fees अक्सर 0 रुपए होती है navy की fees हमें सा 0 रुपए होती है एक रुपए भी form बरने की fees नहीं होती है question paper आप कहेंगे तो दुचार question paper में upload कर दूँगा लेकिन आप comment में type करेंगे कि हमें question paper चाहिए हमने वीडियो अंत तक देखा है और like किया है आपके channel को subscribe करके हम जुड़ गया है तो आपको आराम से हम सारी जानकारी या सारा material देते रहेंगे education qualification में आप देख सकते हैं ठीक है यहाँ पे चलिए अब आगे ssb producer में stage 1 stage 2 में कैसे लिया जाता है वो आप notification पढ़ सकते हैं यह सारी जानकारी आपको अच्छी तरह से कब समझ में आती है जब आप form भर देते हो तब समझ में आती है और अगर आप form नहीं भरे हो तो भरना और कब भरना वो मैं आपको बताने जा रहा हूँ तो आने वाली है जो भरतिया ठीक है उसके बारे मैं भर बता देता हूँ लास्ट में आपको तो देखिए यहाँ तक मैंने दो चीज बताया आपको नेवी में भरती होने के लिए height compulsory नहीं है height आपका कितना भी हो सकता है height मतलब 42 cm या 45 cm से उपर ही height होना चाहिए ज्यादा कम भी height नहीं होना चाहिए आपकी पढ़ाई education देखिए 10th pass अगर है तो नेवी MR में भरती आती है अक्सर तो इसमें लड़कों के लिए 90% सीटे रहती है और 2-4-5% कभी-कभी ऐसा देखा जाता है कि लड़कों के लिए विसीट आ जाती है या इसे लड़किया भी form apply कर देती है और बात कर लेते हैं 12th plus BT graduation diploma वालों के लिए 90% लड़कों के लिए बढ़ती आती है मतलब इसी में जितने भी 12 से उपर हैं सारी भरती हैं उसी के अंतरगत आती है या 12th pass भी कभी-कभी आ जाती है और cost guard वगएरा की आती है तो हम बता देते हैं यहां तक age आपका 16.5 साल से उपर होना चाहिए 27 साल के बीच में होना चाहिए अगर आप navy में भरती होना चाहिए तो ठीक है यहां दो साल छूट वगएरा कास्ट के उपर मिल सकता है तो यहां तक मैंने आपका सारा डाउट किलियर कर दिया होगा हां भरती को बता देता हूं 2021 में भरती आने वाली है ठीक है 2021 में आने वाली है फिर 2022 फिर 2023 24, 25, 26, 27 हर साल उसी टार्गेट से बढ़ती आती है ठीक है और नेवी का सेलेक्शन बहुत ही आसानी से हो जाता है लेकिन हाँ टफ थोड़ा इसका इंटर्विव रहता है और रिटेन एक्जाम रहता है ठीक है और इसी को आप लोग थोड़ा कठिन मानते हैं तो जो प्रिपरेशन करेगा वो नेवी में सेलेक्शन पाएगा लड़कियां हर फिल्ड में उनके लिए सिड़ दी जारी हाला कि हरियाना एक ऐसा राज्य था जहां महिलाओ की दर प्रती हजार पुरुस 814 क्यास पार्स थी तो वहां महिलाओ को पचास परसेंट छूट देने का लागू कर दिया गया है ठीक है यह इसलिए किया जा रहा है क्योंकि लड़कियां को मतलब आगे बढ़ चड़के हिस्सा लेंगी तभी तो लड़किया बराबर रहेंगी यानि अपना मतलब हमारा आजाद भारत है तो सबको समानता कादिकार मिलना चाहिए जाहिए जाहिड सी बात है इसलिए अब धीरे धीरे लड़कियों को भी हर फिल्ड में सीटे निकाली जा रही है बियस पुलिस आर्मी नेवी आईटी बीपी हर चीज में ठीक है तो यहां तक मैं अहार चीज के बारे में बताता हूँ तो इसलिए मैं कहारा हूँ को वीडियो के नीचे सब्सक्राइब का लाल बटम होगा फटाक से उसको दबालो बगल में बैल ऐकन दबालो और नेवी की आगामी बढ़तियां हमारे दवारा मिल जाएंगी उसके बाद तुम फर्म भरके पढ़ाई चालू कर देना और सेलेक्शन बाजाना ठीक है तो यहां तक वीडियो देखने के लिए धन्यवाद जैहिंद, जैभारत, मैं था राकेश यादो अगर कोई तुम्हारा कोशन है अगर तुम्हारी इच्छा है तो और नहीं इच्छा है तो इसी वीडियो को एकाद दो बार और देखलो सारा डाउट तुम्हारा क्लियर हो जाएगा ठीक है, यहां तक वीडियो देखने के लिए आप सभी लोगों का धन्यवाद